हेलो दोस्तों टेक्निर उसमें आप लोगों का सुवागत है और आज इरेक्निस शुरू करते उससे पहले एक चीज़ कहूंगा बेक्ग्राउंड लोकेशन इग्नॉर करना सिर्फ टेक्निस पर फोकस करना और मैं सुबह की वीडियो नहीं दे पा रहा हूँ लेकिन काम काफी ज्यादा चल रहा है तो मैं काम पर फोकस फिलाल के लिए कर रहा है तो उस पर यहां पर आज रिएक्टर जो शुरू करते हैं अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में ये बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको मेरे लेटेस वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से मिल जाए तो पहले कबर की बात के तो शुरूबात करते हैं कि यहां पर LG से तो LG का यहां पर एक नया पेटेंट जो वो सामने आ चुका है जो बहुत ही यूनीक पेटेंट है और हाला कि LG को नहीं बात नहीं बात नहीं बलकि एक बहुत ही इनिविटिव कंपनी कुछ नहीं तो smart pen आपको यहाँ पर दिखाए दिए और इसके दरा आप लोगो दो डिस्पे मिलेगे, सबसे पहला जो डिस्पे होगा वो आपको सामनी की तरफ pen के ऊपर मिलेगा, जो pen की instruction आपको data वगरा देंगा, call, messaging वगरा की, और उसमें एक button मिलेगा आपको जब आप उसको प्रेस क मिलेगा, आप calling वगरा भी यहाँ पर इस pen के जरीए कर सकते, अपने phone से connect कर सकते हैं, और security से चीज़े आपको यहाँ पर biometric चीज़े भी जो देखने को मिलेगी, तो यह बहुत ही cool concept है, जो अभी तक फिलाल के लिए patent बनकी रहे गया, क्या पता आने वाले समय में, हमें एक pen के रूप में एक smartphone भी देखने को मिलेगा, जो बिल्कुल भी hectic नहीं होगा, आप जेप में लगा दिये, चल दिये, उटाए, बात करें, जो करना करें, यह technology यहाँ पर आ रही है, और LG नहीं यहाँ पर प्रूफ करके बता दिया है, शाओमी की तरफ से यहाँ पर खाबर पैड मिला था, और जो QI के support, QI charging का support के साथ में आपको मिलता है, फोन Xiaomi का, जो Mi Mix 2S है, जो आप यहाँ पर इस पैड पर लगा के चार्ज कर सकते हैं, अब यह देखेंगे आपे नए पिच्चर जो वो लीक हो के आचुकी है, जो सेम डिजाइन आपको देखने को मिलती है, जो पूरान वाला wireless charging पैट था, यह भी आपको वैसे ही मिलता है, सामने की तरफ green LED लिए आपको मिलती है, जो Mi Mix 3 आएगा, वो भी wireless charging के support के साथ में आएगा, तो आप इस पर रगा कि इसको जो जो चार्ज कर सकते हैं, तो यह कुछ यहाँ पर आपको नया device, जो wireless charging के रूप सा नहीं होता है, क्योंकि Xiaomi की camera जो samples होता है, यह बहुत ज़्यादा Xiaomi इसमें को editing करता है, तो यह कुछ clarity आपको यहाँ पर Mi A2 में मिलेगी, जो बहुत जल्दी आपको वैसे है, तो Mi 6X वो ही same camera आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, जो बहुत जल्दी हमें globally देखने को मिल कैसा time slot वो लोग decide करते हैं, लेकिन एक reports यहाँ पर सामने आ रही है और बता रही है कि आपको Xiaomi का Redmi 6A सब्टेंबर के महीने के अंदर जो इंडिया में देखने को मिल सकता है, ऐसी यहाँ पर खबरे आ रही है, तो मुझे नहीं पता, आपको मैं बोलूगा भी निकिस पर upgrade कर में देखने को मिलेगा, जिसका नाम होगा Blackberry Ghost, जो July के महीने के अंदर लाँच होगा, जिसमें आप लोगो 4000Ah की बैटरी मिलेगी और dual rear facing camera मिलेगा, और एक full view display मिलेगी, कुछ पिच्चर यहाँ पर आप देखेंगे, leak हो क्या चुकि यह even blast, उन्होंने यहाँ पर बताया है और यह वाला smartphone इसके अंदर क्या processor होगा, क्या कुछ होगा, अभी फिलाल के लिए कुछ नहीं बता, लेकिन Blackberry का जो key 2 है, इसकी भी बाते हो थी कि यह भी July में launch होगा, अब कौनसा phone Blackberry पहले launch करता है, यह नहीं बता, लेकिन Blackberry Ghost तो finally confirmed हो चुका है, और बहुत जिल्दे में और वहाँ पर जाके pre-register कर सकते हैं, और जब यह यह game officially available हो जाएगा, प्लेशर में क्योंकि launch date अभी तक सामने नहीं आई है, तो आपको notification आजएगा और फिर आप directly game को जाके install करके use कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर अभी जब मैं अपने Xiaomi के phone से जगाया, ता Mi Note 3 से, तो यह म Amazon की तरफ से खबर आ रही हो, अगर आपने Amazon के Prime Now का application install नहीं किया, तो आप इसको install कर लेजी है, क्योंकि इसके अंदर आपको grocery, vegetables, fruits, meats, staples के अलावा भी आपको यहाँ पर अब इसके अंदर smart phones भी जो वो देखने को मिलेंगे, जो यहाँ पर आप लोग को 2 घंटे के अंदर Moto G6 और Redmi 5 वाले भी फोन, आपको यहाँ पर इसके अपर 2 घंटे वाले delivery में जो वो मिलते है, और साथ में इसके अंदर आप लोग को बहुत सारे electronic gadgets भी देखने को मिल जाते है, तो Amazon Prime Now अगर आपने यूज नहीं करते थे, तो आप जाईए, यूज कर लिजी है, और smart phones भी आ आपको बहुत कुछ दे देगा, और उसके बद जियो फोन यहाँ पर आया था, जो आपको effectively free phone मिलता था, जियो फोन, पंदरा सोरे पर आपको देना था, और तीन साल बाद आपको वही चीज जो वापस मिल जाएगी, एक security deposit था, तो phone की value यहाँ पर 0 रुपीस होती थी, रुपे का तो नहीं होगा, बलकि effective price उसकी एक रुपे की होने वाली है, अब वो क्या करेगे, क्या security deposit होगा, यह नहीं पता, या फिर कोई पहले के phone, उसके बंदल offers लाकि उसकी effective price एक रुपे कर देगी, यह Micromax से कुछ भी कर सकता है, वेट कर लीजिए, देखते कि यहाँ यहाँ पे कितना जल्दी यह phone आता है, उसके बारे में भी आप लोगो सारी जानकरी मिल जाएगी, तो यहाँ पे HMD की तुरब से ख़बर आड़ी, और HMD यहाँ पे बता रहा है कि वो अपने Nokia के 810 4G feature phone के अंदर आप लोगको WhatsApp का support बहुत जल्दी जो वो देने वाला है क्योंकि जियो phone के अंदर भी और जियो phone 2 जो आएगा, इसमें आप लोगो WhatsApp, YouTube, Facebook का support मिलेगा, का iOS में, तो अब यहाँ पे HMDN भी confirmed कर दिया कि Nokia के 4G, 810, अगर आप इंडिया में यूज कर रहे हैं, तो finally आपको इसके अंदर भी जो वो WhatsApp मिल जाएगा, लेकिन price तो आपको frequency आपको यहाँ पे 3 GHz के अपर जो वो देखने को मिलेंगी, जो कि यहाँ पे Cortex A76 पे based होगा, और इसके अंदर दो प्रोसेसर आपको मिलेगी, एक होगा 7NM पे वाला जो 7 LPP वाला होगा, और दूसरा 5NM वाले प्रोसेसर भी आपको मिलेंगे, जो ultra low power वाले प्रोसेसर हो वाले प्रोसेसर है, उस पे भी काम कर रहा है, जो 2019 मिलेगा, जिसके अंदर आपको EUV की technology मिलेगी, extreme ultraviolet lithography वाली, तो यह भी एक नई टिक्नलोजी सैमसंग लेके आना वाला है, सैमसंग काफी महनत कर रहा है, और नए प्रोसेसर पे काम कर रहा है, जो बहुत ही जाता power आप उसका है, market share में 2.4% से, और second number पे यहाँ पे वही सेम 2.4% से Samsung Galaxy S9 Plus आया है, लेकिन कुछ margin का यहाँ पे फरक है, इसलिए iPhone 8 थोड़ा सा उपर आ गया है, उसके बाद आपको यहाँ पे तीसरे number पे iPhone 10 मिलता है, 2.3 पे और उसके नीचे आपको Xiaomi का Redmi 5 ये, और उसके बाद iPhone 8, उसके बाद Samsung S9 Plus और उसके बाद तीसरे पे आपको iPhone 10 वगरा के phone देखने को मिलते है, तो यह कुछ report आ चुकि ये April में तो Samsung आ गया ता, May में iPhone आ गया और हमें ने पता कि June में कौन यहाँ पे जो आ गया आता है, तो यहाँ पे Nintendo Switch के अपर बहुत ही बड़े बड़े चर् सामने आ चुकिए जहाँ पे इसके आप एमिलोटर्स जो वो यूज कर सकते है, और पुराने यहाँ पे Nintendo के GameCube के गेम्स भी आप इसमें एमिलोटर के द्वारा जो वो खेल सकते है, अब यह सारे चीज़े यहाँ पे सामने आ चुकिए और काफी सारे लोग इसका इसका इस तो Nintendo Switch अगर आप यूज करते हैं, तो यह काम बिलकुल भी नहीं करना है, क्या आपको यहाँ पे पता है कि दुनिया की सबसे छोटी flight duration कौन सी है, यहाँ पे UK के अंदर दो island है, और एक island से दूसरे island पे जाने के लिए एक flight मौझूद है, जिसकी duration यहाँ पे सिफ दो मिनिट किये, दो मिनिट में आप एक island से दूसरे island पे यहाँ पे जो जा सकते है, आप वो किस तरीकी का plane होगा, शाइसे छोटा ही plane होगा, लेकिन आप ship का भी तो वैसे इस्तिमाल कर सकते हैं, लेकिन flight duration जो सबसे छोटी है दुनिया में, वो यहाँ पे UK के अंदर एक island से दूसरे island